हेलो फ्रेंट आज किस वीडियो में हम डिसकस करने वाले हैं कि डिप्लोमा करने के क्या फायदे हैं 2023 में अधि आप डिप्लोमा करने जा रहे हैं या करने वाले हैं इस वीडियो के आप पूरा देखेंगे तो 100% आपके सारी जानकाई मिल जाएगे और डिप्लोमा और डिगर लेपाऊ घर बयट है कि आपको करना चाहिए तो दोस्त हम आगार बात करने की अगर करने का दोनों में यह निदी करने वाल हो तो तो मैं तो आपको रिकमेंड करूँगा कि आप डिपलोमा करिया चाहे यह कि ते लाइक काई इसको बेरोजगार रह जाओगे पढ़ाई करना हो जिसके लिए भरती बहुत रहती जाँ कि आप शुप बहुत कम रहेगा तो आप बेरोजगार रहे जाओगे के बाद बेरोजगार रहे गए तो फिर आप कोई पढ़ने का क्या मतलब तो फिर दोस्त आप डिगरी को चाहे फिर रखो पास में ना रखो आपके लिए कोई माहिने रखता नहीं है लेकिन दोस्ते आप गौवर्मेंट सेक्टर में जाना चाहते हो भी भी टेक या फिर है जो आपको बेनेफिट मिलेगा जाब में और आपको कम्पणी से हृइरक लेकिनत contribute के बाद बाद को को वो सकता यहाँ पर ही पर सबाद बैसे आप कर चांसे हां लिह निकालते हो पता करना पड़ेगा अपडेट रहना होगा और आपके पास कोई इक स्किल भी होनी चाहिए और अधे अब गेट में जाते हो डिरेक्ट तो आइटे डिप्लोम बंदों को गेट से हार कर लेता है और बल्क में हार करता है हर दिन जो तरह सोंबार मंगल बार डेट फिक्स रहत इसके फिर और भी बिटे के बंदो होते हैं उनको ट्रेनिंग में भी नहीं रखते हैं कमपनियां तो इसलिए आपको जो है डिगरी करने की स्कुप प्राइवेट स्क्टर में कम रहेगा लेकिन डिप्लोमा करने के विए जाब इसको जादा रहेगी से अची खासी रहती है आप सेलरी जानना चाहते हैं तो मैंने वीडियो अल्रेडी बनाया है आप देख लेजेगा बंकि आपको बता दे हैं कि ट्रेनिंग के टाइम में आपको 14-15 जार रहेगा इसके बाद आपकी सेलरी बढ़ती है जूनियर इंजिनर के पोस्ट में रखना पड़ता उसके बाद तो दोस्तों वहां पर डिप्लोम वालों बंदों को थोड़ा हायर करती है लेकि उतना जाता हायर नहीं करती है इसलिए आईटेक भरती सबसे जादा रहती है थेंक्यू चैनल विजिट करने के लिए यह होप आपको वीडियो से हल्प मिला होगा थेंक्यू चैनल विजिट करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्नावाद